कोरोना महामारी से बचाव को लेकर पिछले मार्च महीने से सभी शैक्षणिक संस्थान बंद हैं। हालाँकि अभी प्रदेश सरकार ने सरकारी और गैर सरकारी शिक्षण संस्थानों को खोलने का कोई फैसला नहीं लिया है, लेकिन यदि सरकार कोई अधिसूचना जारी करती है तो हिमाचल प्रदेश शिक्षा विभाग पूरी तरह से तैयार है। उच्चतर शिक्षा निदेशक अमरजीत शर्मा ने कहा कि यदि 50 प्रतिशत क्षमता के साथ स्कूल कॉलेज खोलने की अनुमति सरकार देती है तो विभाग द्वारा सुरक्षा मानकों का पूरा ख्याल रखा जाएगा ताकि संक्रमण से बचा जा सके।
प्रदेश सरकार और हिमाचल शिक्षा विभाग समय समय पर अलग अलग तरह से जो एस ओ पीज़ एम एच ए की तरफ से आते हैं, उनको आगे भी भेजते रहते हैं और उनको पूरी तरह अक्षर अक्षर, ऐसे मैं कहूँ कि in true letter and spirit उनको हम ओबे करते हैं, फॉलो करते हैं, आगे भी वैसे ही करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है। दूसरी बात, जहाँ तक आपने बुलाने की बात कही, बहुत से पेरेंट्स हमें फ़ोन करते हैं, बहुत से पेरेंट्स मिलते हैं, बहुत से टीचर्स ऐसे मिल रहे हैं, खासकर बड़ी क्लासेस के, बड़ी क्लासेस जैसे plus one plus two, tenth eleventh या कह लो आप नाइन्थ टेंथ। अब वो पेरेंट्स भी ये चाहते हैं कि बच्चे स्कूल जाएं, इवन बच्चे भी ये चाहते हैं कि हम स्कूल में जाएं, और थोड़ा सा ये उनको इंश्योर करना है कि बच्चों को proper social distancing, proper hygiene और थोड़ी सेफ्टी हो। तो हम ये मानते हैं, और मैं विभाग की तरफ से, मैं तो आज यही कहने के लिए मैं इतना ही मैं कह सकता हूँ कि अगर हमें 50 परसेंट स्ट्रेंथ के हिसाब से भी अलाउ कर दिया गया तो पूरे के पूरे पेरेंट्स, पूरे के पूरे हिमाचल से जो शिक्षा विभाग से जुड़े हुए बच्चे हैं या उनके शुभ चिंतक जितने हैं, उनको मैं इंश्योर करता हूं कि किसी भी बच्चे को कोई हानि हम होने नहीं देंगे। पूरे एस ओ पीज़ को फॉलो कर लिया जाएगा, लेकिन बच्चों की पढ़ाई के साथ किसी भी तरह से कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। अगर अलाउ करते हैं तो भी हम बिल्कुल पूरी सेफ्टी, सिक्योरिटी और पूरी अच्छी तरह से उनका देखते हुए पढ़ाई।
Bureau report, city channel, Shimla.